नमस्कार किसान बाइद इस चॉक्टर चारण इससे इंग और मैं स्वागत करता हमेरी टिप सानल रहें आज वीडियो में हम एक ऐसी इंग्रीट के बारे में बात करने वारे हैं जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सभित हो रहा है तो इस इंग्रीडिट को अच्छे से जानते हैं और डिसकस करते हैं इसके बारे में डिटेल में सबसे पहले बात करते हैं डेरी फार्मिंग में बहुत सारे फार्मर्स में मिलता हूँ तो उन सभी मेरा कुछ ऐसे कॉमन सारे टॉपिक होते हैं इस्यूस होते हैं जो सब भी फार्मियों में common होते हैं, वो होता है, दूर्थ में fat कम हो गया है, हमारे पशूर जो है, उसको diarrhea लगया है, उसके जो गोबर है, उसमें थोड़े दने दाने आ रहे हैं, या वो उसका पानी का intake कम हो गया है, दूर्थ जादा नहीं बढ़रा, बेशक हमने सारी होता है, क्योंकि as compared to गर्मियों में पशूर को सम्मालना तो है difficult होता है, लेकिन फिर भी कुछ कमी रह जाते हैं, जिसकी वज़े से कुछ दिखते आती हैं, तो इन सभी का ये common सा हला निकल गयाता है, वो है हमारा baking soda या sodium bicarbonate, इसकी क्या buttons है, वो details से discuss करते हैं, यह बहुत simple सा फंडा है, अगर आप इसको समझ गये तो मतलब सारी डेरी farming को समझ गये, अब हम जानते हैं कि एक पशू के, जो एक जुगाली वाला पशू है, जुगाली वाला पशू कौन कौन से हैं, जैसे कि हमारे बैंस, गाएं हैं, बक्री वेड़ हैं, तो इन में क्या होता है, इ उसके capacity around 200 लीटर की capacity हो जाती है, और 200 लीटर का पेट हो गया हमारी गाएवैस का, तो इसमें एक चीज को बहुत सारा monitor करना बड़ा difficult है, और अगर हमने उसको monitor करनी है, तो मतलब हमने सारी डेरी farming को जीत लिए हैं, इसमें क्या है, वो है pH, र्यूमन का pH मतलब वेरी करता है 0 से लेके 14 तक, अगर र्यूमन का pH 0 से लेके 7 तक है, तो उसको बोलते है acidic condition, और अगर 7 से लेके 14 तक है, उसको बोलते है alkaline condition, और र्यूमन की जो ideal pH है, वो वेरी करती है, 6.2 से लेके 6.7 ये 6.8 तक, मतलब र्यूमन की pH slightly acidic होती है, और इसको ही maintain करके रखना है, अब दिक्क दाना डालेंगी, तो दूद का उत बादन बहुत बढ़ेगा, अब दूद की बढ़ाने के वो क्या करते हैं, निक तरह के दाने खिलाना शुरू करते हैं पशो को, जो गलत नहीं है, खिलाने भी चाहिए, लेकिन वो क्या करते हैं, सिर्फ दाना ही दे जा रहे हैं, अब feed company नहीं बेतनी आगे हैं, वो उनसे feed by करके पशो देते रहते हैं, या खुद दाना बना के देते रहते हैं, जब हम दाना अकेला पशो को देंगे, तो वो सारा दाना टोट के किसमें convert हो जाएगा, एसिडिटी में, तो क्या condition बन जाएगी, एसिडॉस के condition बन जाएगी, तो इसकी में समस्या आगी हमें कि हमारा पशो असिडॉस होगी, मदलों इसकी pH के ले गई, और दूस्टा condition आती है, सियाल के सिजन में, सियाल के सिजन में हरे वाले पठे बहुत ज़दा होते हैं, जैसे कि राई, ग्रास, बर्सीम, लूसंस बगारा, और जो हरे पठे ज़दा देते हैं पशु को तो उसमें किस में क्या होता है, कि बहुत सारा खारापन बढ़ जाता है, तो उसकीज में क्या हो जाता है, रिमान की pH साझ से बढ़ के आथ, नो तक हो जाती है, तो इस किसमें क्या हो गया, अलको तो यह दोंու condition ही सही नहीं है, वैसे तो जो 0 पशु के लार है उसमें जो जो pH है वो around 8.5 होता है वो बहुत कोशिश करता है पशु एक natural tendency है कि भी पशु को balance करें रखें लेकिन जब हम जादा ही दाना दे देंगे तो mostly condition field में क्या देखें गई है वो acidosis की conditions देखें गई है इसको बहुत सरे तरीके हैं हम कई पार ऐसा हो है कि वैसे symptomatically देखें बता सकते हैं या हम यह देख सकते हैं हिस्ट्री कौन से है कि पशु को क्या खिला रहे है उससे जज़ कर सकते हैं कि यह condition acidosis की है यह condition alkalosis है तो उसी हिसाब से हम उसका treatment देते हैं इनका treatment में बहुत easy है अगर acidosis है तो हमें पता है कि soda वगरा यूज कर post of the cases जो देखे गए हैं बारत में वह acidosis के ही condition है क्योंकि ज्यादा दाना देने की वज़ा से राइट क्योंकि पंजाब गरा में हरा फिर भी बाकी स्चेट में हरा है नहीं तो वह क्या करते हैं पशु का dry matter पूरा करने के लिए सिर्फ दाना ही डालते डालते क्या करते हैं वह भी क्या बनाएगी अंदरा के acid बनाएगी तो उसको balance out करने के लिए बे कुछ मात्रा में हमें हमने अपनी डाइट में soda include कर सकते हैं अगर हमारा fattening वाले पिग है तो उनको around 3-5 grams हम अगर daily basis पे soda दे तो उनमें fattening weight gain के capacity बढ़ जाती है सो का milk production बढ़ाने के लिए हमें 4-5 grams अगर soda दे तो सो में milk production increase हो जाता है जो कि बच्चों को दूद पिलाने में ज्यादा help होगा और बच्चों को milk की deficiency बहुत कम आएगी तीसरा है हमारा piglets के case में जो बच्चे नफ जमें बच्चे हैं जो 10-15 दिन के हो गया उनमें भी 0.2 grams अगर हम soda include करें तो उनमें जो lycine की deficiency है वो कम हो जाती है और थोड़ा बहुता जो alcosis हो अपड़ता है वो decrease हो जाता है तो soda की pigri के case में भी अलग लग ये section में अपनी ह importance है right तो यह हो गया total overview in the case of pigri में pigri में अगर वो भी है कि अगर हमें symptom देखे कि अगर डाइरिया आ रहा है थोड़ा सा skin का texture आता है तो उन cases में भी हम soda को include कर सके है डाइट में डेरी की अगर बात करें तो देरी में ये pH अगर हिल गई तो बहुत सारी समस्या आएगी जैसे subclinical mastitis आ जाएगी ठीक है फिर अगर पीह चल गया तो डाइरिया वगरा हो जाएगा लूस उनका उसका गोबर लूस हो जाएगा राइट तो ऐसी समस्या है जो सारी अगर ब्रॉड नी देखना हो तो किस केसे में सोडा डाल सकते तो वो कुछ ऐसे केसे से अगर आप ज़्यादा साइलिज दे रहे हो पशू को फाइबर कम है मतलब हरा चारा कम है तो या ज़्यादा दाना दे रहे हो पशू में या अर्नी लैक्टेशन है नायरा दूद में ब्रॉड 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 देना है तो उसकेस में आप अपने जो एनिमल से उनको सोडा दे सकते हो नेकिन सर्फ यह याद रखना डेरी एनिमल में अगर एनिमल के ड्राइब ब्रॉड में आ गया जो कि हम बोलते हैं 45-60 डेज प्रायर टु काविंग जब उसके ब्याने में 40-60 दिन रह जाए तो उसकेस में आपने सोडा बंद कर देना है क्योंकि उसकेस में हमने नेगटिव अनाइनिक डाइट देनी होती है तो उसकेस में कम्प्लीट ही आप सोडा बंद कर दें क्योंकि फिर डीक्याट के प्रावलम आ जाती है जिसकी वज़ा से आप सोडा अराम से डाल सकते हो बिना कोई दिखकत के अब रजल्ट आप देखना कितना बढ़कि आएगा अब आगया है गर्मी का मौसल तो हीट स्ट्रेस में जो सोडा की इंप्रावलम और बढ़ जाती है सबी फार्मिंग में क्या है कि अगर हम सोडा फुर्थरो डाइट में इंक्रीज करें तो एक तो हीट स्ट्रेस जो परशु को हीट लगे वो कम लगेगी और डाइटरी जो इंटेक है नॉर्मल परशु का ड्राई मैटर इंटेक कम हो जाता है गर्मी के मौसल में वो बढ़ का